हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल स्टडी फॉर Ssc में। एमटीएस से रिलेटेड नोटिस कल एक अपलोड किया था वेबसाइट पे Ssc ने, उससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दी थी। उसके बाद कमेंट चेक किया तो काफ़ी बच्चों ने कहा था कट ऑफ के लिए एग्जाम हो चुके हैं सर, अब एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या हो सकती है उसके बारे में कुछ डिस्कस करें। ठीक है, तो थोड़ा सा टाइम निकालो आप लोग, पाँच दस मिनट का टाइम लगेगा। थोड़ा डिटेल में हम लोग एक एक पॉइंट डिस्कस करेंगे क्योंकि एग्जाम को महीनों आपने दिए हैं, कुछ बच्चों ने सालों दिए हुए हैं। तो अब बहुत से बच्चे होंगे जिनको सिलेक्शन प्रोसेस एक्चुअल में है क्या इसका वो भी नहीं पता होगा। ठीक है, तो आपको लग रहा होगा कि आपको पता है, लेकिन फिर भी नोटिफिकेशन के थ्रू मैं आपको बताता हूँ कि एक्चुअल में है क्या। जैसे आपको नहीं पता होगा कि इस बार जो कट ऑफ है वो आपकी दो कट ऑफ जाने वाली है, दो तरह की कट ऑफ होगी। अब दो तरह की कट ऑफ कैसे होगी, आपने देखा होगा आपका जो नोटिफिकेशन आया था, नोटिफिकेशन में आपको दो तरह की वैकेंसी दी गई थी, एज ग्रुप अलग अलग दिए गए थे। एक एज ग्रुप थी आपकी एटीन टू ट्वेंटी फाइव और दूसरा आपका था एटीन टू ट्वेंटी सेवन। तो आपकी इन दोनों ही एज ग्रुप की दोनों की अलग अलग कट ऑफ जाएगी। पहले अठारह साल से पच्चीस साल की एज के जो बच्चे होंगे पहले उनकी वैकेंसी फिल की जाएगी, उसके बाद में वो कट ऑफ रिलीज होगी और सेकंड नंबर पे जो बचते हैं उनमें एटीन टू ट्वेंटी सेवन में से एक अलग कट ऑफ डिक्लेयर की जाएगी। तो ये वीडियो हम लोग तीन फेज में देखेंगे, तीन पॉइंट डिस्कस करूंगा इसमें मैं। फर्स्ट आपका selection process selection process, second previous year cut off, एकदम हल्के से एक दो मिनट में आपको बता दूंगा, और उसके बाद करंट ईयर की कट ऑफ क्या हो सकती है इस बारे में डिस्कस करेंगे। उसके पहले पेपर का लेवल की बात करेंगे। तो बहुत ज्यादा कुछ हाथी घोड़ा नहीं हुआ था इस बार। हाँ, टी सी एस था, कुछ क्वेश्चंस के पैटर्न में चेंजेस हुए थे, जैसे Reasoning में थोड़ा सा कुछ अलग टाइप के क्वेश्चन आने लगे थे, जैसे इस तरह की लाइन थी, सिटिंग अरेंजमेंट टाइप क्वेश्चन थे, नॉर्थ और ईस्ट साइड फेस करके बैठे हैं, नॉर्थ बैठे हैं, साउथ फेस करके बच्चे बैठे हैं, या फिर कुछ शिफ्ट में इस तरह से सर्कल वाले क्वेश्चन भी आए थे आपके सिटिंग अरेंजमेंट के, और साइंस को इंटरचेंज करना था, इस तरह के क्वेश्चन आपके Reasoning में थे। आ, उसके बाद Advance Maths पे थोड़ा सा कम लोड दिया गया था, जी ए में करंट अफेयर पे ज़्यादा फोकस था, स्टैटिक पे ज़्यादा फोकस था, English तो थोड़ी इजी ही थी आपकी, तो थोड़ा सा बस पैटर्न में चेंज था, बाकी बहुत ज़्यादा कुछ फर्क नहीं पड़ा था। लेकिन एक नज़र अगर देखें हम लोग लास्ट ईयर का एग्जाम, तो उससे थोड़ा अच्छे लेवल का एग्जाम था। दो हज़ार सत्रह में जो आपका एग्जाम हुआ था उससे थोड़ा अच्छे लेवल का इस बार एग्जाम था, लेकिन कट ऑफ पर इसका कुछ ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। बच्चों की मेहनत भी ज़्यादा है, काफ़ी ज़्यादा मेहनत है बच्चों की। और उसके बाद एक नई चीज़ यहाँ पर आई है, नॉर्मलाइजेशन। सी जी एल भी अगर आप लोगों ने दिया है, फॉलो कर रहे हो, तो आप देख रहे हो नॉर्मलाइजेशन की वजह से बच्चों के मार्क्स चालीस चालीस पचास पचास मार्क्स बढ़े हुए हैं। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है। बहुत से बच्चे हैं जिनके मार्क्स दो सौ में से आउट ऑफ दो सौ दो सौ चालीस आ रहे हैं नॉर्मलाइजेशन की वजह से, दो सौ एक आ रहा है तो दो सौ इक्यावन आ रहा है, यानी इंक्रीज हो गए उनके मार्क्स, आउट ऑफ से भी ज्यादा इंक्रीज हुए हैं। तो इन चीजों का कट ऑफ पे इफेक्ट पड़ता है। चलो आगे चलते हैं, सिलेक्शन प्रोसेस नोटिफिकेशन के थ्रू मैं आपको बताता हूं जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपका किस तरह से होने वाला है, स्टेट वाइज जाएगी या फिर आपकी ओवरऑल कट ऑफ जाएगी, वो भी अभी बताता हूं मैं आपको। एक सेकेंड, उससे पहले ये नोटिफिकेशन आप लोग देख लो, अगर कल नहीं चेक किया था। टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट अड़तीस लाख बच्चों ने अप्लाई किया था एग्जाम में और जिसमें से उन्नीस लाख बच्चे ने अटेंड किया है। आपका जो ओवरऑल परसेंटेज ऑफ अटेंडेंस रहा है वो रहा है फिफ्टी परसेंट। ओके, अब चलते हैं हमारे नोटिफिकेशन पे। तो ये आपका नोटिफिकेशन है। मोड ऑफ सिलेक्शन देखोगे, पहले दो पॉइंट पे ध्यान नहीं देना है। थर्ड पॉइंट आप लोग चेक करो। थर्ड पॉइंट दिया है candidate will be shortlisted for appearing in paper two on the basis of their performance in paper one. Normalised score of the candidate will be used to determine merit in paper one. यानी पेपर वन जो आपका होगा उसी से डिपेंड करेगा आपको पेपर टू में बैठना है या नहीं बैठना है, और वो पेपर वन जो होगा वो नॉर्मलाइज्ड होगा। तो बच्चों के क्वेश्चन थे कि एमटीएस में भी नॉर्मलाइजेशन होगा, तो हाँ एमटीएस में भी नॉर्मलाइजेशन होगा और उसके बाद आपके टायर वन के मार्क्स डिक्लेयर किए जाएंगे। अगला पॉइंट है there will be separate category wise, state wise, union territory wise cut off in paper one. देखो पहली लाइन आपका दूसरा आंसर क्वेश्चन का कि आपकी कट ऑफ स्टेट वाइज जाएगी, कैटेगरी वाइज जाएगी या ओवरऑल जाएगी। तो लास्ट ईयर की बात करेंगे तो उन्होंने टायर वन का रिजल्ट दिया था आपको ओवरऑल, टायर और टायर टू का रिजल्ट जो दिया था वो दिया था कैटेगरी वाइज। तो इस बार भी सेम उसी तरह जाने की उम्मीद है, क्योंकि यहाँ पर इन्होंने कैटेगरी वाइज भी लिखा है और कॉमा देके स्टेट वाइज लिखा है। यानी आपकी पहली जो कट ऑफ जाएगी वो ओवरऑल कट ऑफ जाएगी ऑल इंडिया, उसके बाद सेकंड जो कट ऑफ होगी वो स्टेट वाइज आपकी वेरी करेगी। अभी मैं आपको लास्ट ईयर का बताता हूँ किस तरह से वेरी की थी, उसके पहले ये चीजें देख लो। उसके बाद सेकंड नंबर की लाइन देखोगे तो as the vacancy for M T S are in two age groups, आपको बताया था दो एज ग्रुप में आपकी वैकेंसी आई हुई है, eighteen to twenty five years and eighteen to twenty seven year. अब क्या होगा, कट ऑफ किस तरह से होगी, the commission may fix separate age group wise, category wise and state wise cut off in paper one. ठीक है, तो यानी दोनों की कट ऑफ जो होगी वो अलग अलग होगी। उसके बाद अब अगला प्रोसेस क्या होगा आपका टायर टू का exam. Paper two will be qualifying in nature. Qualifying marks in paper two will be forty percent for unreserved category and thirty-five percent for all reserved category candidates. आपका पेपर टू सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का होगा, अनरिजर्व कैटेगरी वालों को forty percent marks secure करने होंगे और जो रिजर्व कैटेगरी होगी उनको थर्टी फाइव। इसके पहले ऐसा नहीं होता था। पहले क्या होता था, आपका tier one plus tier two होता था और फिर मेरिट लिस्ट लगती थी। लेकिन अब जो है टायर वन बिल्कुल आपका फालतू हो चुका है। लास्ट ईयर ही काफी हंगामा भी हुआ था इस चीज को लेके, क्योंकि टायर वन के मार्क्स कुछ मैटर नहीं करते उसके लिए, Uh, क्योंकि कट ऑफ निश्चित रूप से बढ़ने ही वाली है, क्योंकि अगर उतने ही बच्चों में से आपको छाटना नहीं है, क्योंकि क्वालिफाई तो हर कोई कर ही जाता है फोर्टी परसेंट और थर्टी फाइव परसेंट मार्क्स लाके, तो आपका क्या मतलब टायर टू करवा के और उसके बाद डबल कट ऑफ निकाल के डायरेक्ट फाइनली निकाल लिया जाए। तो बहुत सी चीजें थी, पहले ऐसा नहीं होता था। पहले टायर टू के मार्क्स को इंक्लूड किया जाता था और फिर उसके बाद फाइनल निकाला जाता था, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। आपका जो कुछ है वो टायर वन का ही एग्जाम है। हाँ, उसके आगे और कौन सी इंपॉर्टेंट चीज है, final selection will be made on the basis of performance, चलो ये नहीं है। और क्या है, concept in two age groups, ये आपको बता दिया मैंने, अलग वैकेंसी आएगी। और एक इम्पोर्टेंट पॉइंट था, हाँ बस ठीक है, इतना ही है इसमें। आ, उसके बाद आपका जब टायर टू होगा उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने के बाद में जितने बच्चे उसमें छट गए, जैसे डॉक्यूमेंट में कुछ बच्चे छट जाते हैं या फिर कुछ प्रेजेंट नहीं हो पाते, उसके बाद टायर टू में प्रेजेंट नहीं हो पाते, तो उन बच्चों को छाटने के बाद जो बच्चे बचेंगे उसमें से फाइनल मेरिट लिस्ट लगेगी। अब फाइनल मेरिट में और टायर वन में कितना क्या फर्क पड़ रहा है वो अभी शो करता हूँ। लास्ट ईयर की कट ऑफ से आपको वो चीज़ पता चलेगी। ये स्क्रीनशॉट लेके रखा है मैंने आपका, ये है फाइनल कट ऑफ। इसके पहले आपको बता दूं टायर वन की कट ऑफ आपकी गई थी अनरिजर्व के लिए, आपकी कट ऑफ गई थी one one zero point five, ये आपकी कट ऑफ थी अनरिजर्व के लिए, ठीक है। इसी तरह से इससे कुछ कम आपकी ओ बी सी और एस सी और फिर एस टी, लेकिन बिल्कुल फालतू कट ऑफ थी, कोई वैल्यू नहीं थी इस कट ऑफ की, क्योंकि पता है निश्चित रूप से बढ़ने वाला है, क्योंकि टायर टू के मार्क्स इसमें ऐड नहीं होने वाले थे। अब कितना फर्क पड़ा, इसके पहले जो एग्जाम हुआ था एमटीएस का वो हुआ था एक सौ पचास मार्क्स का और उसमें से कट ऑफ गई थी one one zero one one zero point five. इस बार एग्जाम हो रहा है हंड्रेड मार्क्स का, जिसमें आपकी निगेटिव मार्किंग है वन बाई फोर यानी जीरो पॉइंट टू फाइव, ठीक है। तो इस बार जो कट ऑफ होगी आपकी वो हंड्रेड में से बनेगी। अब कितना फर्क पड़ता है वो चेक कर लो आप। यहाँ पे आपकी कट ऑफ जो ओवरऑल ऑल इंडिया गई थी वो गई थी एक सौ दस पॉइंट पाँच अनरिजर्व कैटेगरी वालों के लिए, ओ बी सी वालों के लिए गई थी एक सौ एक और एस सी वालों के लिए गई थी हंड्रेड पॉइंट फाइव जीरो, ठीक है। तो ये और एस टी वालों के लिए समथिंग गई थी सत्तासी कट ऑफ, ठीक है, चेक कर लेना एक बार, सत्तासी गई थी। उसके बाद में ओवरऑल देखो आपकी जो फाइनल कट ऑफ आई वो ये रही। राजस्थान में एक सौ पच्चीस पॉइंट सेवन फाइव, उत्तराखंड में एक सौ पच्चीस पॉइंट फाइव जीरो। उसी तरह आपका जो स्टेट होगा वो इसके अंदर आप लोग चेक कर सकते हो और कितना डिफरेंस पड़ता है, यानी मिनिमम भी डिफरेंस देखोगे तो एक सौ बाईस आपकी कट ऑफ मिनिमम गई है और मैक्सिमम की भी बात करोगे तो हरियाणा में देखोगे आपकी कट ऑफ तो एक सौ उनतीस पॉइंट फाइव जीरो, यानी आप देखो एक सौ पचास में से एक सौ चालीस आपकी कट ऑफ जा रही है मैक्सिमम, तो मैक्सिमम एक सौ चालीस तक भी जा रही है और मिनिमम एक सौ बाईस तक भी जा रही है। एक सौ बाईस भी यहीं कहीं होगा या एक सौ तेईस आपको तो केरला में दिखाई दे रहा है। गुजरात में भी कमी कट ऑफ जाती है, बट अभी सर्च करना पड़ेगा गुजरात कहाँ है, ठीक है। हाँ, गुजरात में एक सौ चौबीस गया। देखो उसके पहले की बात करेंगे तो इकसठ कट ऑफ गया था लास्ट ईयर के भी, लास्ट ईयर की बात अगर करेंगे तो, तो उसके बाद से कट ऑफ इंक्रीज ही हो रही है। तो अब बात करते हैं हम लोग हमारे करंट पे आते हैं, ठीक है। करंट ईयर की कट ऑफ क्या हो सकती है, एग्जाम लेवल बता दिया कि बहुत ज़्यादा कुछ फर्क नहीं था, थोड़ा सा पैटर्न में बस चेंजेस था, बाकी उसके अलावा कुछ नहीं। वैकेंसी की बात करेंगे, लास्ट ईयर वैकेंसी आपकी थी approx ten thousand something vacancy थी और जिसमें बच्चे को बुलाया गया था एक लाख साठ हजार बच्चों को आपको बुलाया गया था, ठीक है। एक लाख साठ हजार बच्चों को बुलाया गया था, दस हजार वैकेंसी थी, यानी सोलह टाइम बच्चों को बुलाया गया था, एक सीट के पीछे सोलह बच्चों को बुलाया गया था। उसके बाद टायर टू डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और उसके बाद पंद्रह बच्चों को छाट के आपका एक बच्चे को बुला के उन्होंने फाइनल मेरिट लिस्ट में सिलेक्शन करवाया था। तो ये प्रोसीजर थी। इस बार की भी उम्मीद यही है कि आपका दस हज़ार के आसपास वैकेंसी होगी और दोबारा से एक लाख साठ हज़ार बच्चों को टायर वन में पास किया जाएगा। अब देखते हैं आंसर की तो नेक्स्ट मंथ I think आ ही जाएगी आपकी, क्योंकि आपका टायर टू का एग्जाम इलेवेंथ मंथ में होने वाला है, तो उसके पहले रिजल्ट रिलीज करके आंसर की देके उनको सारा प्रोसेस कंप्लीट करना पड़ेगा। ठीक है, अब इस साल की करंट ईयर की कट ऑफ एक्सपेक्टेड क्या होगी उसके बारे में देखते हैं। सबसे पहले टायर वन का आपको बता रहा हूं मैं यहाँ पर, मुझे जो लगता है उस हिसाब से मैंने रखा है, हो सकता है आप इससे अग्री करो या डिसअग्री करो, लेकिन मुझे नहीं लगता कि अनरिजर्व की कट ऑफ बहत्तर से सतहत्तर से इससे भी कम जाएगी, यानी सेवेंटी के नीचे तो किसी हालत में जाएगी ऐसा मुझे नहीं लगता। ओ बी सी का और अनरिजर्व का बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है, यहाँ पर तो आपको पाँच मार्क्स का गैप दिख रहा होगा, लेकिन इतना गैप नहीं पड़ेगा, दो से तीन मार्क्स का मैक्सिमम गैप मुझे लगता है यहाँ पर होगा, उससे ज़्यादा नहीं होगा। ओ बी सी के लिए सेवेंटी टू सेवेंटी फाइव, S C के लिए sixty seven to seventy two और एस टी के लिए सिक्सटी फाइव से लेकर सेवेंटी तक की कट ऑफ जा सकती है टायर वन की। ये एक्सपेक्टेशंस है, ठीक है, एक्सपेक्टेड कट ऑफ है, ये कोई फाइनल कट ऑफ नहीं है, ठीक है। तो इसको कसम खा के मत लेके चलो कि इससे हिलना नहीं चाहिए। और आपको चेक ही अगर करना है तो पिछली बार जो सी जी एल का एग्जाम हुआ था उसकी कट ऑफ में मैंने कहा था कि अनरिजर्व की कट ऑफ एक सौ तीस से एक सौ पैंतीस के आसपास जाएगी। हालांकि गालियां भी पड़ी थी उस वीडियो पे कि इतनी कट ऑफ नहीं जाएगी, इस बार कट ऑफ कम जाने वाली है, लेकिन जब कट ऑफ आई तो आपने देखा कि कट ऑफ गई थी आपकी एक सौ सैंतीस पॉइंट फाइव, यानी मैंने मैक्सिमम एक सौ पैंतीस कहा था, कट ऑफ उससे भी ऊपर गई और एक सौ पैंतीस बोलने पे भी आप लोगों की नाराजगी झेलनी पड़ी थी कि सर इतनी ज़्यादा कट ऑफ जा ही नहीं सकती, लेकिन नहीं हुआ। उसके बाद फाइनल कट ऑफ तो उससे कई ज़्यादा ज़्यादा जा रही है आपकी। अब बात करते हैं टायर वन की। ये कट ऑफ तो बिल्कुल फालतू है, फालतू कट ऑफ इसलिए क्योंकि आपके निश्चित रूप से बढ़ने वाले हैं और टायर टू की इसमें कोई भूमिका नहीं है। तो अब फाइनल कट ऑफ क्या होगी वो बताता हूं मैं आपको मेरे हिसाब से। तो ये स्लाइड है आपकी अनरिजर्व के लिए अठहत्तर टू तिरासी, यानी अप्रॉक्स अस्सी लेके चलो अनरिजर्व और ओ बी सी वालों के, अगर आपके अस्सी मार्क्स बन रहे हैं तो आपका फाइनल में सिलेक्शन होने के चांसेस बनते हैं। एस टी एस सी वालों के लिए बहत्तर टू सतहत्तर और एस टी वालों के लिए अड़सठ टू तिहत्तर। अग्री भी कर सकते हो, डिसअग्री भी कर सकते हो आप। हो सके तो एक काम करो, नीचे आपने कितने अटेम्प्ट किए, आपको क्या लग रहा है, कितने करेक्ट है, क्या एक्यूरेसी है, वो नीचे आप लोग कमेंट बॉक्स में टाइप कर दो, ताकि बच्चों को एक ओवरऑल व्यू भी मिले कि कट ऑफ आपको ज़्यादा लग रही है या कम लग रही है। लेकिन मुझे नहीं लगता इससे ज़्यादा कुछ फर्क पड़ेगा। दोनों स्लाइड आपके सामने है, इनका आप स्क्रीनशॉट लेके आज रख सकते हो ताकि कल जब कट ऑफ आए तो आप लोग चेक कर सको कि कितना फर्क पड़ा या नहीं पड़ा, एनालाइज सही थी या गलत थी, उसके बाद आप लोग अपना रिव्यू दे सकते हो। वीडियो सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, चैनल सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं क्योंकि उसी से आपको हमारे हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलता रहेगा। इस चैनल पे हम लोग जितने भी नोटिफिकेशंस होते हैं Ssc के एग्जाम्स के रिव्यू करते हैं और उनकी क्या एक्सपेक्टेड कट ऑफ हो सकती है वो सारी चीज़ें डिस्कस करते हैं। अभी के लिए वीडियो में इतना ही। Thank you, bye bye.